हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मैं हूँ Pushpa pushpa real vlog channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी फ्रेंड्स बहुत अच्छे होंगे, ठीक होंगे। सुबह का टाइम है, आज संडे का दिन है, आप सभी को हैप्पी संडे। और सुबह आठ बज रहे हैं और आठ बजे से मेरा ये ब्लॉग है जो संडे ब्लॉग स्टार्ट कर दिया है मैंने। और यहाँ मैंने रखी है दाल चढ़ने चढ़ाई है मैंने, अरहर की दाल पक रही है वो। और मशीन भी लगी हुई है कपड़े की साथ के साथ में। और हमारा जो चाय नाश्ता वाला काम है वो हो चुका है, सुबह ही हम चाय नाश्ता कर चुके हैं। और उसके बाद में वीडियो स्टार्ट कर रही हूँ यहाँ पर। और मैंने अभी पीछा कमरा दिखाया, उसकी थोड़ी सी आज हमें सेटिंग चेंज करनी है। और यहाँ बेदी एप्पल खा रही है और टीवी हमने ऑन कर दिया है, तो टीवी में ये इंजॉय कर रही है। गाने वगैरह बज रहे हैं ना तो वो भी नाच रही है साथ के साथ में, इंजॉय कर रही है, खेल रही है वो। और यहाँ हम आ गए सेटिंग चेंज करने के लिए, तो हम मैंने और मेरे हस्बैंड ने मिलकर सेटिंग चेंज कर दी। ये देखिए, पहले जो हमारा बेड है वो इस खिड़की के साथ लगा हुआ था और अब हमने इस तरफ लगा दिया। जहाँ अलमीरा लगी हुई थी मेरी दोनों, वहाँ हमारा बेड हमने सेट कर दिया। और विंडो देखिए खुली डुली हो गई, अच्छा लग रहा है। और यहाँ साइड में हमने इस तरफ में हमने दोनों अलमारी रख दी है, ये देखिए। तो अब ये कमरा ना पहले से ज़्यादा ही मतलब अच्छा लग रहा है, खुला खुला सा। और मंदिर के लिए, बाहर के लिए कितना अच्छे से देखिए रास्ता निकल गया। तो सेटिंग करने के बाद मैंने पिछले कमरे की झाड़ू लगा दी है अच्छे से और खिड़की वगैरह झाड़ के। और अब मैं आ गई हूँ किचन में झाड़ू लगाने, तो अब मैं किचन की झाड़ू लगा रही हूँ। उसके बाद फिर मैं अगले वाले कमरे की झाड़ू लगाऊँगी। सफाई तो फ्रेंड्स हम हर रोज़ ही करते हैं, झाड़ू पोछा हर रोज़ ही होता है, सभी के घरों में होता है। और ये देखिए बेदी की चप्पलें, ये कई दिन से मैं ढूंढ रही थी, फाइनली आज ये मिल गई। इसने देखिए कहाँ रखी थी, इन्वर्टर के नीचे, कहीं भी कुछ भी रख देती है, तो अब मिली है। मैं हाँ मैं कह रही थी कि सफाई तो हम हर रोज़ ही करते हैं, लेकिन जो संडे का जो डीप क्लीनिंग होता है ना, वो तो सच में बहुत ही मतलब पता नहीं कहाँ से निकलता है। तो आज संडे डीप क्लीनिंग है मेरे घर में और आपने देखा कितना सारा कचरा निकला। उसके बाद फिर मैंने झाड़ू दिया, इतने में मेरे कपड़े हो गए हैं, निकल गए, तो मैं इन्हें लेकर आ गई हूँ। जल्दी से डाल दूँगी तो जल्दी से सूख जाएंगे। आजकल सर्दियों का दिन है तो दिन भी छोटे होने लगे हैं। यहाँ तो दिन मुझे तो बहुत ही छोटे लगते हैं, काम ही नहीं ख़त्म होता है। तो कपड़े सुखाए, कपड़े सुखाने के बाद दस मिनट करीब हमने धूप सेकी, हम तीनों ही ऊपर चले गए थे। धूप सेक कर हम आ गए हैं फाइनली नीचे। आने का तो मन नहीं कर रहा था धूप से, पर क्या करना, काम तो है तो करना ही पड़ेगा, बहुत काम है आज तो संडे है। तो पूरा डीप क्लीनिंग ब्लॉग में दिखाने वाली हूँ आज कि संडे का डे मेरा जो है कैसा जाता है और मैं कैसा क्या काम करती हूँ। तो वही है, झाड़ू हो गया, कपड़े भी एक बार दो बार के हो गए तो मैं डाल आई हूँ। और अब आ गई हूँ मैं बर्तन क्लीनिंग करने। ये नाश्ते के बर्तन हैं तो इन्हें मैं क्लीनिंग कर क्लीन करूँगी। और मेरी जो है दाल बन गई है, तो साथ के साथ ना खाने वाला भी मैं निपटाते चल रही हूँ, क्योंकि बस फिर सफाई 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 फिर लास्ट एंड बारह एक बजे करीब इतनी बुरी हालत होती है ना कि फिर ऐसा लगता ही नहीं, मतलब मन ही नहीं होता कि खाना बनाओ। तो इसीलिए ना सफाई संडे वाले दिन मैं ऐसा ही करती हूँ, मैं नहीं सोचती हूँ कि मैं नहा के बनाऊँगी, मैं क्लीनिंग वाला भी काम करती चलती हूँ और खाने वाला भी काम करती चलती हूँ। तो दाल मेरी बन चुकी है तो उसे मैंने रख दिया है और मैं अभी चावल रख दूँगी। तो ये जो काम है दाल चावल वाला ये तो हो ही जाएगा मेरा, है ना, फिर बाद की बाद में देखेंगे।
उसके बाद यहाँ देखिए मैंने बर्तन क्लीन किया, काउंटर साफ़ किया, उसके बाद जब तक कि मेरे कपड़े निकल गए, बेडशीट है दोनों कमरों की, और ये डोरमेट फिर मैंने धोई, हाथ से धोई है। डोरमेट मैं मशीन में बिल्कुल नहीं धोती हूँ, हाथ से धोती हूँ, बुरुश से, फिर बस सिर्फ मैं ड्राई करती हूँ, इसमें मशीन में सुखाती हूँ। वो भी गर्मियों का दिन होता तो बिल्कुल नहीं सुखाती, क्योंकि गर्मी के दिनों में तो दिन बड़े होते हैं, आराम से सूख जाती हैं डोरमेट, पर सर्दी के दिन छोटे होते हैं तो इसलिए मैंने ड्राई कर लिया इनको, तो ये साथ कपड़ों के साथ डोरमेट अच्छे से सूख जाएंगी। कपड़े फिर लेकर गई थी मैं ऊपर एक बार और, और आज तो बहुत बुरी हालत थी, बार बार ऊपर, कम से कम चार पाँच बार ऊपर जाना पड़ा था मुझे, ढेर कपड़े हो गए थे, वो सुखा कर आई हूँ। और अब आने के बाद लास्ट ये रह रहा है पोछा, तो अब मैं पोछा लगा रही हूँ और पानी जो है मैंने ऑन कर दिया है, गर्म हो रहा है, तो पोछे के बाद फिर नहाना धोना रह जाएगा मेरा। बेदी है जो अभी पापा के साथ अपने बाहर खेल रही है वो, और मैं अब पोछा लगा लूँगी फटाफट। आपके यहाँ मौसम कैसा हो रहा है, ठंडी किसके यहाँ कम है, किसके यहाँ ज़्यादा है, ज़रूर बताइएगा। जो देहरादून साइड होंगे उन्हें तो पता होगा, मैं देहरादून के साइड ही हूँ, मैं पांवटा साहिब। तो यहाँ तो भाई बहुत अच्छी खासी वाली सर्दी हो गई है स्टार्ट। तो अब जो है स्वेटर और सॉक्स वगैरह तो बिल्कुल, मुझे तो बहुत सर्दी लगती है, तो मैं तो ये सारी चीज़ें हमेशा पहन के ही रखती हूँ, जो कि अभी भी मैंने पहने ही हैं। और बेदी के देखिए आप स्लीपर्स टेबल के साथ नीचे रखी हुई दो, और एक यहाँ पर अभी सिंक के पास देखा आपने, ये अभी एक दो दिन में फिर गायब हो जाएंगी, इधर उधर वो फेंक देती है। आज तो मैंने क्लीनिंग अच्छे से की है तो मिल गई है सारी। और यहाँ देखिए अच्छे से मैंने पूरे दोनों कमरों का किचन का पोछा कंप्लीट कर लिया है, और अब मैं इसी तरीके से बाहर आंगन का भी पोछा लगाऊंगी। और मेरा ये जैकेट आप देख रहे होंगे, ये कई दिन से इसका वो ख़राब हुआ पड़ा है हुक, तो आज हुक ठीक करने वाले कोई भैया आए हुए हैं, तो हस्बैंड मेरे बाहर ही हैं बेदी को लेकर, तो वो उसे ठीक करा देंगे। और मेरा जो है पोछा कंप्लीट हो गया, क्लीनिंग वाला जो मेरा है काम जो है कंप्लीट है।
यहाँ देखिए सफाई के बाद की तो बात ही अलग है। यहाँ के गद्दे धूप में डले हुए हैं, तो अभी मैं नहाने के बाद जाकर लेकर आऊँगी कपड़े भी और गद्दा भी, तो फिर ये बेड सेट करूँगी। वॉश मशीन देखिए सारी चीज़ें टू जेड चमक जाती है ना, तो फिर बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए किचन भी पूरी क्लीन हो गई मेरी सफाई के बाद की। और ये देखिए फ़ैन चालू कर गई थी मैं ताकि ना जल्दी से मतलब सूख जाए ना, बेदी पूरे में खेलती है। तो ये देखिए, और ये कमरा अब इस तरीके की सेटिंग से ना ये कमरा बहुत ही प्यारा लग रहा है, बहुत ही स्पेस बन गया है यहाँ से। देखिए वो है पर्दा है, वहाँ से एंटर करना के लिए है, एंट्री है वहाँ से। और ये देखिए काफ़ी ज़्यादा स्पेस यहाँ भी देखिए काफ़ी ज़्यादा स्पेस मंदिर के पास तक ना बच गया है। और ये बेड हमारा।
चलिए फ्रेंड्स, तो जो क्लीनिंग का काम है वो ख़त्म हो चुका है मेरा। डीप क्लीनिंग मेरे संडे की जो है कंप्लीट हो गई है। दिन के बज गए हैं साढ़े बारह, तो मैं नहा धोऊंगी अब। और नहा धोकर मैं आ चुकी हूँ। फिर मैं नहाने के बाद फिर ऊपर गई थी, जो सूखे हुए कपड़े थे वो सारे मैं उतार लाई हूँ। वेदांशी के सारे कपड़े उतार कर ले आई हूँ, कुछ इसमें मेरे भी हैं, बेदी के भी हैं, इसके पापा जी के भी हैं, सारे कपड़े मैं उठा कर ले आई हूँ। और जो अभी मैंने नहाए धोए थे वो कपड़े मैं डाल कर आई हूँ सूखने के लिए।
और अब नहाने के बाद फिर वही डेली का थोड़ा सा हल्का सा मेकअप होता है, कोई मेकअप नहीं, वही सिंपल सी जैसे बाल बना लिए। अभी नहाने के बाद तुरंत से बना लो तो ठीक है, वरना तो फिर भर दिन ऐसे ही बीत जाता है, कई बार तो नहीं बनते हैं। तो वही है, मैंने कॉम कर लिया और वही हल्का सा सिंदूर और बिंदी, बस यही मेकअप होगा मेरा। सिंपल सा सिंदूर बिंदी हो गया और बाल ठीक कर लिए और अब मैंने ये स्टॉल लगा लिया है क्योंकि मेरा जो स्वेटर है आज मुझे वही पहनना है, पिंक वाली जैकेट ही पहननी है और अभी नहा कर दोपहर है तो इतना भी मुझे ठंड महसूस नहीं हो रहा है। अभी मैं जैकेट भी थोड़ी देर में पहन लूँगी, लेकर आएँगे तो। और फिर मैंने सोचा बेदी बाहर खेल रही है, जब तक कि मैं ना ये जो सूख चुके हैं इन कपड़ों का तय लगा देती हूँ तो कहाँ तय लगाना हो पाया, ये देखिए मैंने बस सिर्फ उसका ही रखा, इतने को वो वापस आ गई। तो अब आ गई है तो अभी इसको खिलाना पिलाना, इसके कपड़े चेंज करना, ये सारा कुछ इसका मुझे करना है।
अरे वाह, अब खा के बता दो सबको। अरे वाह, और खा के बता रही है,
बता दो खा के बता दो।
खा के बेदी खा के बताएँगी, बता दो खा के। हाँ ये चुकाते हैं भैया। और कहाँ जा रही हो? और खा लो ना, पापा को खिलाना है अब। और खा के जाओ ना। भाग गए।
तो यहाँ फ्रेंड्स आपने देखा बेदी को ऐसे ही बातों बातों में ही खिलाना पड़ता है, ये बहुत मुश्किल से खाती पीती है। तो बातों बातों में ही इसे देखिए दाल चावल मैंने खिला दिया और अब इसे मैं गर्म पानी पिला रही हूँ हल्का गुनगुना।
चलिए फ्रेंड्स, तो मैं इस वीडियो को अब यहीं एंड करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो यदि मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। लाइक बहुत कम करते हैं फ्रेंड्स, आप लोग ऐसा मत कीजिए, प्लीज़ लाइक कीजिए। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा हिम्मत मिलती है। ऐसा लगता है कि हाँ काम सही है, लोगों को पसंद आया है तो लोगों ने लाइक किया है। लाइक इसलिए होते हैं, प्लीज़ लाइक किया कीजिए आप लोग, ताकि मुझे हिम्मत और हौसला बना रहे कि हाँ आप लोग मेरे वीडियोस को पसंद कर रहे हैं। और चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि हर लेटेस्ट वीडियो की, हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। तो चल तो चलिए मिलती हूँ एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। और देखिए मैंने जैकेट आज पहन भी ली। मैं जब पोछा लगा रही थी ना तब ना ये जैकेट का चैन नहीं था मेरे, अच्छी खासी जैकेट है ये मेरी, पर ये रखी हुई थी क्योंकि इसका ये चैन है ना, ये हुक ना ये टूट गया था इस वजह से। तो जब मैं पोछा लगा रही थी ना उस टाइम आया था, तो फिर हस्बैंड ने ठीक करा के दिया ये, तो ये ठीक हो गई मेरी जैकेट और मैंने पहनी हुई है। बहुत ही गर्म होती है ये और बहुत ही प्यारी भी है। शाम के बज गए हैं पाँच और वेदांशी यहाँ देखिए खा रही है बिस्किट। ये सो गई थी, उसके बाद ये अभी उठी है तो ये बिस्किट खा रही है, ये देखिए। और मैं भी चाय पी रही हूँ, ये देखिए गुड़ वाली चाय लेकर बैठी हूँ मैं। ये मेरी गुड़ वाली चाय है और चीनी ख़त्म हो गई है और हस्बैंड गए हुए हैं बाज़ार, तो वो लेकर आएंगे, मार्केट गए हुए हैं वो।
चार बजे करीब गए हुए थे वो। मार्केट यहाँ से काफ़ी दूर पड़ती है तो उनको एक डेढ़ घंटा लग जाता है जाने आने में। तो राशन का आज सामान मैंने लिख के दे दिया था उनको तो वो गए हुए हैं। वो आ जाएँगे छः बजे तक आ जाएँगे। तो जब तक सर में दर्द हल्का हो रहा था चाय के लिए तो मैंने कहा चलो आज हम गुड़ की चाय बना के पीते हैं। तो आज मैंने गुड़ की चाय बनाई है, बहुत ही अच्छी लगती है, कभी बना के कभी पीजिएगा आप लोग भी, बहुत अच्छी लगती है। तो चलिए इस वीडियो का बैंड करते हैं और मिलते हैं एक अच्छे से ब्लॉग के साथ।